अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, welcome on Waqar cricket show. तो पाकिस्तान की पहले ओडीआई मैच के लिए अगेंस्ट ऑस्ट्रेलिया जो 4 नवंबर को जनाब एमसीजी के अंदर होने जा रहा है, उसके लिए पाकिस्तान की जो Playing 11 है वो भाई सेट हो गई है और 5 स्लॉट्स के ऊपर नए प्लेयर्स आपको नजर आने वाले हैं। जो पाकिस्तान का पहले वाला कॉम्बिनेशन था और ये वाला जो कॉम्बिनेशन है इसमें बहुत ज्यादा फर्क है। मिडिल ऑर्डर चेंज है, ओपनिंग पेयर चेंज है, बॉलिंग का जो कॉम्बिनेशन बना हुआ था बॉलर्स का वो चेंज है। तो पाकिस्तान की जो Playing 11 उसकी न्यू लुक क्या है और Wasim Akram ने आगाह कर दिया है पाकिस्तान को कि मनमानियां आपकी ऑस्ट्रेलिया के अंदर भी नहीं चलने वाली है। टी ट्वेंटी के अंदर चांस है, लेकिन ओडीआई के अंदर सर आपकी पॉसिबिलिटीज नहीं है कि आप ऑस्ट्रेलिया को ऑस्ट्रेलिया के अंदर हराएं। आप बीट करें पैट कमिंस को, जोश हेजलवुड को, मिचेल स्टार्क को, एडम जैम्पा को, यानी कि इनको हराना इनके घर में बहुत मुश्किल है। तो ये उन्होंने आगाह कर दिया टी ट्वेंटी के अंदर आपका एक साइड पे चांस है कि आप वहां पे उनके ऊपर अटैक कर सकते हैं। तो पाकिस्तान क्यों नहीं जीत सकता है भाई? ये सब कुछ आगे आपके साथ शेयर किया जाएगा। सबसे पहले बात करते हैं पाकिस्तान की जो Playing 11 है अगेंस्ट ऑस्ट्रेलिया। थोड़ी सी तबीयत खराब है लेकिन दोस्तों आप तक अपडेट पहुंचाना भी बहुत जरूरी है। तो बहरहाल जनाब पाकिस्तान का जो न्यू कॉम्बिनेशन अगर हम ओपनिंग पेयर देखें तो पहला जो हमारा ओपनिंग पेयर था वो था फखर जमान और इमामुल हक की सूरत में। उसके बाद चेंज हुआ तो फिर फखर जमान और अब्दुल्ला शफीक का ओपनिंग पेयर बना हुआ था ओडीआई वर्ल्ड कप के अंदर। लेकिन अब बिल्कुल न्यू ओपनिंग पेयर है अब्दुल्ला शफीक और साइम अयूब का। बाबर आजम के पास वही स्लॉट है, बाबर आजम बैटिंग करने के लिए वन डाउन के ऊपर ही आएंगे। नंबर 4 की जो स्लॉट है वो कप्तान रिजवान जनाब देने जा रहे हैं कामरान गुलाम को, और नंबर 5 की जो स्लॉट है वो मोहम्मद रिजवान के पास होगी, विकेट कीपर भी है, कप्तान भी है। और इसके अलावा नंबर 6 के ऊपर आएंगे सलमान अली आगा। तो क्या ही बेहतरीन कॉम्बिनेशन है और परफेक्ट बैटर लग रहे हैं। जो मतलब आपकी जो टॉप 6 है वो बड़ी जबरदस्त किस्म के प्लेयर हैं और ओडीआई के बड़े मंझवे प्लेयर भी आप इनको कह सकते हैं। लुक वाइज अगर आप देखें सारी इसी फॉर्मेट के अंदर जजते हैं। अगर आप यानी कि अब्दुल्ला को देखें, साइम को, बाबर को, कामरान गुलाम को, रिजवान को और सलमान अली आगा को। उसके बाद आपके जनाब जो फास्ट बॉलर्स हैं, अब आपके 6 मिलते जुलते ऑलराउंडर सलमान अली आगा बॉल भी करेंगे स्पिनर्स का, आपको स्पिन का एक ऑप्शन दे रहे हैं। बाकी आपके आमिर जमाल, ये आपके एक फास्ट बॉलर भी बनते हैं, ऑलराउंडर भी हैं। इसके अलावा जनाब आप अगर बात करें तो शाहीन शाह अफरीदी, नसीम शाह और मोहम्मद हसनैन, ये जनाब आपका एक कॉम्बिनेशन बना हुआ है।
तो आप यहां यानी कि देखें, और इरफान खान नियाजी एक बेहतरीन ऑलराउंडर है, यानी कि अगर आप ऊपर तो देखते हैं साइम अयूब, अब्दुल्ला शफीक, बाबर आजम, इसके अलावा अगर बात करें तो कामरान गुलाम, मोहम्मद रिजवान, सलमान अली आगा, इसके अलावा अगर बात करें इरफान खान नियाजी, तो यहां तो आपका मुकम्मल जो मतलब बैटिंग सेटअप है वो क्लियर है। और इसके अलावा फिर आमिर जमाल, उसके बाद शाहीन नसीम और मोहम्मद हसनैन, आपके पास चार फास्ट बॉलर आ रहे हैं, सलमान अली आगा आपको हेल्प करके देंगे। तो ये जनाब आपका कॉम्बिनेशन थोड़ा सा जो है वो सामने आया है। तो बड़ा जनाब ये बेहतरीन रहने वाली है पाकिस्तान की Playing 11 और बेस्ट Playing 11 कंसीडर कर रहे हैं। मेहरान मुमताज और सॉरी जो स्पेशली अरफात मिनहास और फैसल अकरम जो है उनकी यहां पर जगह एक्सपेक्टेड थी, लेकिन लग नहीं रहा कि उनको खिलाया जाएगा। और इसके अलावा Wasim Akram ने क्लियर कर दिया कि ओडीआई के अंदर हमारा कोई चांस नहीं इन ऑस्ट्रेलिया, टी ट्वेंटी के अंदर फिर भी पाकिस्तान का कहीं ना कहीं चांस है कि पाकिस्तान ऑस्ट्रेलिया को हराए। Let's see, चार नवंबर दो तीन दिन की बात है और मैच अर्ली मॉर्निंग स्टार्ट होगा, ये भी आपको क्लियर होना चाहिए। अपडेट्स अच्छी लगे तो लाइक और सब्सक्राइब जरूर कर देना।